देश के विभिन्न राज्यों से मानसून अब धीरे धीरे विदा हो रहा है, लेकिन विदाई से पहले कई राज्यों में झमाझम बारिश देखने को मिली है। मौसम विभाग ने बताया है कि उत्तर पश्चिमी और उससे सटे पश्चिमी मध्य बंगाल की खाड़ी का एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है, जिसका कई इलाकों पर असर है। हालाँकि राजधानी दिल्ली में आज बुधवार को बारिश का कोई पूर्वानुमान नहीं है। मौसम विभाग की माने तो दिल्ली में आज 28 सितंबर को न्यूनतम तापमान 23 डिग्री और अधिकतम तापमान 35 डिग्री दर्ज किया जा सकता है। वहीं देश की राजधानी दिल्ली में आज बादल छाए रहेंगे। आईएमडी की माने तो दिल्ली में अगले कुछ दिनों तक बादलों का डेरा रहेगा। वहीं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भी आज न्यूनतम तापमान 24 डिग्री तो अधिकतम 34 डिग्री दर्ज किया जा सकता है। लखनऊ में भी आज काले बादल छाए रहेंगे, इसके चलते लोगों को धूप से राहत मिलेगी। वहीं गाजियाबाद में भी आज न्यूनतम तापमान 24 डिग्री तो अधिकतम 32 डिग्री रहने की उम्मीद है। गाजियाबाद में आज आसमान साफ रहेगा। इसी के साथ आईएमडी ने यह भी कहा है कि 28 से 30 सितंबर के दौरान तटीय आंध्र प्रदेश, यनम और तेलंगाना में 28 सितंबर 2022 को तमिलनाडु में, पुडुचेरी में और गरज के साथ भारी बारिश होने की संभावना है। और उड़ीसा में 28 से 29 सितंबर को मध्यम से तेज बारिश होने के भी आसार हैं। इसके अलावा अंडमान व निकोबार में 29 से 30 सितंबर 2022 को गरज के साथ मध्यम और तेज बारिश हो सकती है। वहीं मौसम विभाग की माने तो उड़ीसा में 1 अक्टूबर से बारिश की गतिविधियां बढ़ जाएंगी। मौसम विभाग ने कहा है कि बंगाल की खाड़ी और पड़ोस के क्षेत्रों में साइक्लोनिक सर्कुलेशन के कारण 1 अक्टूबर से बारिश की गतिविधियों में तेजी आएगी। Bureau report, market times TV.